करीब 11 महीने के अंतराल के बाद प्रदेश में आज फिर से खुले स्कूल और कॉलेज। देश के सभी राष्ट्रीय राजमार्गों पर आज मध्य रात्रि से अनिवार्य हो जाएगा फास्टैग। देश में करीब तिरासी लाख लोगों को लग चुका है कोविड का टीका। छत्तीसगढ़ में लगातार कम हो रहे हैं कोरोना के मरीज। और बिलासपुर के चकरभाटा से विमान सेवा जल्द शुरू होने की संभावना। कल होगा पहली परीक्षण उड़ान का संचालन। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ मनीष अहलूवालिया और अब समाचार विस्तार से। कोरोना के कारण करीब 11 महीने के अंतराल के बाद आज प्रदेश में स्कूल और कॉलेज फिर से खुल गए हैं। हालाँकि राज्य मंत्रिमंडल ने अपने फैसले में अभी सिर्फ नौवीं और बारहवीं के छात्रों को ही स्कूल आने की अनुमति दी है। वहीं कॉलेज में भी विद्यार्थियों की संख्या अधिक होने पर उन्हें दो चरणों में कक्षा में बुलाया जा सकता है। इस बीच राजधानी रायपुर सहित प्रदेश के विभिन्न स्थानों पर आज स्कूल कॉलेज खुल जाने से विद्यार्थी बहुत उत्साहित नजर आए। खासतौर पर विज्ञान विषय की पढ़ाई करने वाले विद्यार्थियों को ऑनलाइन कक्षा से जो परेशानी हो रही थी, अब ऑफलाइन कक्षाओं से यह दूर हो जाएगी। रायपुर की जेआर दानी कन्याशाला की एक छात्रा ने बताया कि अब बायोलॉजी और केमिस्ट्री की पढ़ाई वो बेहतर ढंग से कर सकेंगी।
तो फिर ऑनलाइन तरीके से जो मैम पढ़ाते थे वो समझ में आता था, लेकिन उसमें नेटवर्क प्रॉब्लम भी होता था, जिससे वो उतना अच्छे से क्लियर नहीं हो पाते थे। तो आज ग्यारह महीने बाद स्कूल खुले हैं तो एक खुशी है कि स्कूल खुले। अब मैम हम लोग को फेस टू फेस समझा पाएँगे, जो भी डाउट रहेगा हम उसे तुरंत पूछ पाएँगे। और हमें हमें इक्वेशंस, केमिस्ट्री फिजिक्स की इक्वेशन न्यूमेरिकल बहुत बड़े बड़े होते थे, जो हमें ऑनलाइन तरीके से अच्छे से समझ नहीं आ पाते थे। अब ऑफलाइन तरीके से हम उसे अच्छे से पूछ पाएँगे और एग्ज़ाम होंगे तो वो हमसे बहुत अच्छे से क्लियर भी हो जाएँगे कि उसे कैसे सॉल्व करना है।
वहीं दानी कन्याशाला की शिक्षिका ज्योति सक्सेना ने बताया कि आगामी बोर्ड परीक्षाओं को देखते हुए ऑफलाइन कक्षाएँ शुरू की गई है। इस दौरान भी कोरोना संबंधी निर्देशों का कड़ाई से पालन किया जा रहा है।
सरकार के निर्देशानुसार आज से हायर सेकेंडरी कक्षाएँ विधिवत प्रारंभ होने वाली हैं। कक्षा नवीं से कक्षा बारहवीं की कक्षाओं को हम नियमानुसार चलाएँगे। जिन बच्चों को सर्दी, खांसी, बुखार रहेगा, उन्हें हम चेक करने के बाद उन्हें घर वापस कहें, भेजेंगे और कुछ दिन बाद आने बोलेंगे। और बाकी बच्चों बच्चों का ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, कोर्स करीब करीब ख़त्म हो गया है, लेकिन फिर भी चूँकि बोर्ड की परीक्षाएँ डिक्लेयर हो चुकी हैं डेट, तो हम उन्हें निर्देश देंगे कि जहाँ पे जिन बच्चों को जो प्रॉब्लम है, जो समस्याएँ हैं, उनको हम डील करेंगे, अच्छे से समझाएँगे, तो ऑफलाइन क्लासेस रखेंगे, लेकिन हम नियमों का पालन करेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग बनाकर रखेंगे।
विद्यालय की प्राचार्य मनीषा गहोई ने बताया कि उनके विद्यालय में छात्रों की अधिक संख्या होने के कारण बारी बारी से कक्षाएँ संचालित की जाएँगी ताकि कक्षा में एक बार में अधिकतम 20 विद्यार्थी ही शामिल हो सकें।
कोविड के कारण सभी बच्चों को एक रूम में 20 से ज़्यादा नहीं बिठाना है, सैनिटाइज़र, थर्मल स्कैनिंग, तो वैसे तैयारी की गई है। एक रूम में 20 से ज़्यादा कैंडिडेट नहीं बैठेंगे। टाइमिंग के लिए बताया गया है कि तीन से चार घंटा आप क्लासेस लगा सकते हैं, तो अभी उसके हिसाब से टाइम टेबल अल्टरनेट बच्चों को बुलाएँगे, क्योंकि हमारे स्कूल में संख्या ज़्यादा है तो हम लोग अल्टरनेट बुलाएँगे। नौवीं और दसवीं को एक दिन, ग्यारहवीं बारहवीं को एक दिन।
और इसी तरह प्रदेश के कॉलेजों में भी आज से विभिन्न विषयों की कक्षाएँ शुरू हो गई हैं। आज स्कूल कॉलेज खुलने के पहले दिन कुछ संस्थाओं में विद्यार्थियों का पारंपरिक रूप से स्वागत भी किया गया। नवा रायपुर में एक उच्च गुणवत्ता वाले राष्ट्रीय स्तर के स्कूल के लिए 10 एकड़ जमीन निशुल्क प्रदान की जाएगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने राज्य के विद्यार्थियों के समग्र विकास के लिए ये निर्णय लिया है। उन्होंने मुख्य सचिव से इस संबंध में राज्य मंत्रिमंडल की अगली बैठक में कार्य योजना प्रस्तुत करने को भी कहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राष्ट्रीय स्तर का विद्यालय स्थापित होने से प्रदेश के बच्चों को गुणवत्तापरक समग्र शिक्षा मिल सकेगी। इस प्रस्तावित विद्यालय में विभिन्न विषयों की पढ़ाई के साथ ही व्यक्तित्व विकास के सभी पहलुओं पर ध्यान दिया जाएगा। साथ ही इस नए स्कूल में विद्यार्थियों के कौशल विकास और उनकी नैसर्गिक प्रतिभा को निखारने के लिए भी आवश्यक प्रबंध किए जाएँगे। देश के सभी राष्ट्रीय राजमार्गों पर आज मध्यरात्रि से फास्टैग अनिवार्य हो जाएगा। इस नई व्यवस्था के लागू होने से अब राजमार्गों के टोल प्लाजा पर परिवहन शुल्क का भुगतान डिजिटल तरीके से हो सकेगा। वहीं नकद भुगतान पर पूरी तरह से रोक भी लग जाएगी। गौरतलब है कि केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्रालय ने टोल नाकों पर प्रतीक्षा समय कम करने और ईंधन की बचत करने के उद्देश्य से फास्टैग की सुविधा शुरू की है। इसके तहत आज मध्य रात्रि के बाद यदि कोई वाहन फास्टैग के बिना टोल नाके से गुजरता है तो ऐसी स्थिति में वाहन चालक को दो गुना शुल्क देना होगा।
इस बीच प्रदेश के राजनांदगांव जिले में फास्टैग से भुगतान करने वाले कुछ वाहन चालकों ने अपने अनुभव बताते हुए कहा कि इस नई व्यवस्था से न केवल समय की बचत हो रही है, बल्कि डिजिटल भुगतान से टोल चुकाने की प्रक्रिया भी सरल हो गई है।
सही लगा। इससे जो लंबी क्यू रहती है, काफ़ी टाइम लगता है, वो हमा, हमारा टाइम भी बचेगा और कैशलेस मूवमेंट का ये फ़ायदा भी होगा। मतलब एक स्टेप होगा आगे मेक इन इंडिया मूवमेंट जो है, डिजिटल इंडिया, ये सबको बढ़ावा भी देगा। ओवरऑल काफ़ी सही चीज़ है ये।
ये फास्ट शुरू होने से यह है कि लंबी कतार में रहना नहीं पड़ेगा और यह जो केंद्रीय गवर्नमेंट मोदी जी ने लागू किया है, यह जनता के लिए बहुत अच्छी खबर है।
और इसके साथ ही राजनांदगांव जिले के ठाकुरटोला नाके पर उन यात्रियों के लिए फास्टैग बनाने की सुविधा भी उपलब्ध कराई गई है, जिनके पास अभी तक फास्टैग नहीं है। और खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का।
गिफ्ट आया है।
अरे वाह लेजेंड की बैट इससे तो मैं खेलूँगा।
फ्यूचर बैटिंग लेजेंड मैं हूँ। इसमें जिसका नाम लिखा है बैट उसी को मिलेगी।
अरे यार।
देखा, अगर इस पर मेरा नाम नहीं लिखा होता तो कितनी दिक्कत हो जाती। इसलिए आरबीआई कहता है, बैंक अकाउंट हो या बैंक लॉकर, उसमें नॉमिनी का नाम जरूर दर्ज करें ताकि आपकी जमा पूंजी उसी को मिले जिसे आपने नामित किया है। आरबीआई कहता है, जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
और ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका दूरदर्शन समाचार में। देश में अब तक करीब तिरासी लाख लोगों को कोविड का टीका लगाया जा चुका है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि पिछले 24 घंटों के दौरान देश भर में इक्कीस हजार से ज्यादा लोगों को कोविड के टीके लगाए गए हैं। इस बीच देश में कोरोना से ठीक होने वालों की दर संतानवे प्रतिशत से अधिक हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में एक करोड़ छह लाख से ज्यादा लोग इस महामारी से अब तक स्वस्थ हो चुके हैं। तो वहीं अब देश भर में कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या केवल एक लाख चालीस हजार के करीब रह गई है। मंत्रालय के अनुसार अब तक देश में 20 करोड़ सड़सठ लाख से ज्यादा लोगों की कोरोना जांच हो चुकी है। इधर छत्तीसगढ़ में भी कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या लगातार कम हो रही है। इस समय प्रदेश में कोरोना के तीन हजार दो सौ अट्ठावन मरीज हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान रायपुर जिले में सबसे ज्यादा 48 मरीज सामने आए हैं। बिलासपुर के चकरभाटा विमानतल से कल पहली परीक्षण उड़ान का संचालन किया जाएगा। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय में इस संबंध में एक जनहित याचिका दायर की गई थी, जिसमें यह पूछा गया था कि बिलासपुर विमानतल को केंद्रीय नागर विमानन मंत्रालय द्वारा काफी समय पहले मंजूरी दिए जाने के बावजूद घरेलू उड़ान सेवा कब से शुरू की जाएगी।
इस याचिका की सुनवाई के दौरान आज अदालत को यह जानकारी दी गई कि पहली परीक्षण उड़ान कल चकरभाटा विमानतल पर आएगी। उल्लेखनीय है कि बिलासपुर से घरेलू विमान सेवा शुरू करने के मुद्दे को लेकर विभिन्न याचिकाओं की सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता के अलावा अन्य पक्षों ने भी केंद्र सरकार सहित अन्य एजेंसियों से ये जानना चाहा कि बिलासपुर से नियमित विमान सेवा कब तक शुरू होने की संभावना है। जल है तो कल है या जल ही जीवन है, ऐसे नारे अक्सर जल के सदुपयोग और संरक्षण के लिए दिए जाते हैं, लेकिन इसे बिलासपुर जिले के लोहरसी और केवटाडीह गाँव के निवासियों ने एक मिसाल की तरह साकार कर दिया है। यहाँ के ग्रामीणों ने महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत एक पुराने नाले को तालाब में बदल दिया है। अब ये तालाब दोनों गांवों के लिए कई तरह से उपयोगी साबित हो रहा है। गाँव के निवासी हेतराम बंजारे का कहना है कि इस तालाब में मछली पालन भी किया जा सकता है, साथ ही इसे निस्तारी के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है।
ये मा फायदा पब्लिक नहावत है, धोवत है, गरुआ बछरू पियत खात है, हैं और ये में हो सकत है चार सौ के पंच सरपंच के सलाह रास्ता से हो सकत है ते बीज डाल भी सकत है, हैं दो पैसा को मछली पालन कर सकत है।
पहले का होत रही?
कुछ नहीं, पानी आवे भागे,
अब रुकत।
अब रुखी, अब ये बनही तो काबर नहीं रुखीगा, अब बने तो इतना आवतन भाई।
वहीं एक अन्य ग्रामीण शिवकुमार मनहर का कहना है कि नाले की जगह एक पक्का तालाब बन जाने से गाँव के लोगों को खेतीबाड़ी के लिए पर्याप्त पानी की सुविधा मिल रही है।
ये नाला है जो पहले पत्थर से बाँध करके आपासी करते हैं, अभी इस जगह पक्की हो जाए ना, पक्की बन गई तो वो खुशी है। खुशी की बात यह है जबकि जल्दी वो हर अब पक्की हो जाते है वो खुश है, जबकि 200 एकड़ जमीन पड़ा थे, नाला का पानी नदी में जाते रही से, अब वो रोकथाम के लिए जल डैम बन गए, बहुत खुश है।
इसी गाँव के निवासी नकुल जांगड़े ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बात कार्यक्रम में कई बार जल संरक्षण की अपील की है। इसी के आधार पर हम लोगों ने भी पानी को बचाने का एक प्रयास किया है।
तो इसी बेसिक में हम लोग भी अपने स्तर से एक प्लान बनाए कि जितना ज़्यादा हो सके हम अपने जो नाला है, नदी है, उन सभी का उपयोग करें और उपयोग करते हुए अपने गाँव के जो भी विकास हैं उसमें इस पानी का उपयोग करें। और हम लोग सोचे कि पहले पानी जो है नदी में जल्दी से मिल जाती थी, तो हम लोग ये अपने स्तर से ये प्लान बनाए ग्राम पंचायत स्तर से कि ये पानी को हम लोग रोके कैसे। तो सर्वप्रथम हम लोग अपने स्तर से, अ, ग्राम सभा में प्रस्ताव रखे, तो सभी ने उसमें सहमति जताई कि हम लोग को किसी प्रकार से, अ, पानी को रोकना है।
लोहरसी गाँव के सुजन निषाद का कहना है कि एक बड़े नाले से बनाया गया ये तालाब पशुओं के लिए भी उपयोगी है और फसल के लिए भी मददगार है।
ये तालाब तो खुदाया है, नाला रहा पहले और उसके बाद से अब सब पंचायत ने इस तालाब बनवा दिया है। तो पशु के लिए भी पानी चाहिए था पीने के लिए, नहाने के लिए और जिसे किनारे किनारे खेत है उसमें कुछ भी फ़सल उगाएगा तो उसमें पानी पिला सकते हैं उसमें।
वहीं एक अन्य ग्रामीण अशोक कैवर्त ने बताया कि लोहरसी और केवटाडीह गाँव के बीच करीब छह किलोमीटर लंबे नाले में चार स्टॉप डैम और दो डबरी बनाई गई हैं। इस गाँव के लोगों को साल भर अब पानी की आपूर्ति हो रही है।
इस नाले में करीब छः किलोमीटर की लंबाई है ये, जिसमें अपन अभी इसमें पाँच स्ट्रक्चर इसमें बना पाए हैं अभी।
स्टॉप डैम।
जी, चार स्टॉप डैम है और दो छोटा छोटा डबरी है।
तो जल संरक्षण के फायदे जो है वो मिल रहे हैं।
हाँ, जल संरक्षण के लिए अब किसानों को काफ़ी खुशहाली आ रही है कि इससे हमको लाभ मिल रहा है। पहले क्या है, यहाँ पे तालाब भी नहीं था, लोगों को बहुत दूर करीब करीब ढाई किलोमीटर तीन किलोमीटर जाना पड़ता था। तब ये पानी रुक रहा है तो इससे क्या है, उनका घर का निस्तार भी हो रहा है।
ग्रामीणों के एकजुट प्रयास से जहाँ एक ओर जल संरक्षण की एक कोशिश कामयाब हुई है, तो वहीं इस प्रयास को केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम पुरस्कार के लिए भी चुना है। इस उपलब्धि के हासिल होने पर लोहरसी और केवटाडीह के ग्रामीण काफी खुश हैं। और बुलेटिन के अंत में अब मुख्य समाचार एक बार फिर। करीब 11 महीने के अंतराल के बाद प्रदेश में आज फिर से खुले स्कूल और कॉलेज। देश के सभी राष्ट्रीय राजमार्गों पर आज मध्य रात्रि से अनिवार्य हो जाएगा फास्टैग। देश में करीब तिरासी लाख लोगों को लग चुका है कोविड का टीका। छत्तीसगढ़ में लगातार कम हो रहे हैं कोरोना के मरीज। और बिलासपुर के चकरभाटा से विमान सेवा जल्द शुरू होने की संभावना, कल होगा पहली परीक्षण उड़ान का संचालन। याद रखिएगा, कोरोना से बचाव के लिए मास्क, सैनिटाइजर के साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का भी आप पालन जरूर करें। याद रखिए, कोरोना को हराना है, मास्क जरूर लगाना है। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।